हेलो, क्या आप HIV बाधित है और किसी ने आपको कार्यालय से निकाल दिया है या किसी ने आपके साथ भेदभाव किया है? तो चलिए आज ये जो सेशन है वो आपके लिए एक जानकारी देके जाएगा। फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर उषा उद्यावर हूँ। अगर यह सेशन आपको अच्छा लगा तो कृपया सब्सक्राइब एंड बेल आइकन ज़रूर दबाइए, ताकि ये आगे आने वाले हर एक जो आप मेरे जो वीडियोज़ है वो आपके पास आएंगे। तो चलिए हम देखते हैं ये सेशन में हम क्या लेने वाले हैं। ये सेशन में पहले हम पार्श्वभूमि देखेंगे कि HIV act करने की ज़रूरत क्यों पड़ी और ये कब पास हो गया, वो बिल में कौन से प्रोविज़न है और वो क्यों है, ये देखेंगे। और लास्टली ये बिल में क्या पॉजिटिव है और या ये बिल में कौन सी खामियां रह गई है, ये देखेंगे। तो चलिए, ये जो बिल है ये बिल पार्लियामेंट में पास हो गया है और पहले वो राज्यसभा और बाद में विधानसभा में भी पास हो गया, लेकिन ये बिल बहुत सारे दिनों पेंडिंग था। लेकिन आप उसकी पार्श्वभूमि अगर HIV AIDS की जानेंगे, मुझे लगता है कि आपको सब मालूम होगा। HIV ये ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस है और AIDS is acquired immune deficiency syndrome है। अगर HIV वही स्टेज पे नहीं थमा तो वो एड्स की तरफ जाते हैं। और आपको मालूम होगा सबको कि 1980 और 81 में जब भारत में पहला केस डिटेक्ट हुआ वो गे में हुआ और उसके बाद 2004 तक उसकी कोई भी ट्रीटमेंट नहीं थी, तो हमारे असंख्य जो युवा पीढ़ी थी वो बर्बाद हो गई। अभी किसी भी देश का जो प्रगति है वो किसके ऊपर निर्भर होती है, तो युवा पीढ़ी पे होती है। अगर आपकी युवा पीढ़ी मजबूत हो, बलवंत हो और शिक्षित हो तो ही अपना देश आगे बढ़ जाता है। तो पूरी की पूरी पीढ़ी वो नष्ट हो गई वो वक्त। और 2004 में जब पहले ट्रीटमेंट अपने जेजे में चालू हो गई तो किसी को एक राहत मिली कि चलो HIV का ट्रीटमेंट आ गया है। तो ये 40 साल पहले HIV को जो discrimination था, मीन्स भेदभाव था, वो तब भी था और अभी भी है, लेकिन तभी उसके जो पिक्चर्स थे, चित्र थे, वो अलग थे। क्योंकि क्या होता था, जब एक आदमी HIV से ग्रसित होता था तो वो अपने वाइफ को भी ट्रांसमिट करता था और वाइफ अपने होने वाले बच्चों को भी वो ट्रांसमिट करती थी, क्योंकि तब गोली ही नहीं थी और गोली नहीं होने की वजह से, ट्रीटमेंट नहीं होने की वजह से वो लोग मदर और वो हस्बैंड और वाइफ HIV से एड्स की तरफ जाते थे और वो मॉर्टेलिटी रेट मीन्स मृत्यु दर संख्या ज़्यादा था और वो मर जाते थे। तो वो जो बच्चे हैं वो अनाथ होते थे और उनको पालने वाली उनकी नानी नाना दादा दादी या मामा मामी ये रहते थे। तो नानी नाना दादा दादी तो प्यार से उनका पालन कर सकते थे, लेकिन जो अलग कैटेगरी मामा मामी चाचा चाची वो थोड़ी ही उतना उनको अटेंशन देते थे। तो वो बच्चे एक तो अनाथ हो जाते थे, उनको घर में प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं मिलती, discrimination होता था और वो भी साइकोलॉजिकल डिप्रेस होके और थोड़े ट्रीटमेंट नहीं मिलने की वजह से वो भी मर जाते थे। तो ये जो पीढ़ी ये सब देखे भारत सरकार ने वो बिल लाने का सोचा, लेकिन वो बहुत साल पेंडिंग था और वो 2017 में वो बिल का सब ये हो गया और 2022 में वो इम्प्लीमेंट हो गया। तो इसमें कौन से कौन से प्रोविज़न है वो हम देखेंगे एक बाय एक करके। तो पहला जो है की फीचर्स की, उसमें 18 साल के नीचे जो भी बच्चे होंगे मदर टू चाइल्ड HIV बाधित, उनको घर में रहने का अधिकार है, कोई भी उनको उनसे घर से बाहर नहीं कर सकता। दूसरा, अगर उनमें वो सिबलिंग्स में एक बड़ा 18 साल का होता है, 12 से 18 साल का, और वो मैच्योर्ड होता है, तो उसके पीछे वाले सिबलिंग्स जो भैया भाई बहन होती है तो उसका वो अथॉरिटी ले सकता है और उसके जो भी निर्णय होते हैं वो ले सकता है। ये एक बिल था। और दूसरा, discrimination और भेदभाव नहीं होना चाहिए। तो discrimination और भेदभाव किधर किधर नहीं होना चाहिए, तो एक तो रोजगार तथा व्यवसाय में पक्षपात नहीं किया जाना चाहिए और स्वास्थ्य और इसमें भी वो नहीं होना चाहिए। एक प्रोविजन है कि गैर भेदभाव करने का अधिकार, तो उसमें क्या होता है कि अगर कोई HIV व्यक्ति रोजगार और व्यवसाय में है तो वहाँ उसको पक्षपात कोई कर नहीं सकता और स्वास्थ्य और मीन्स हॉस्पिटल में कोई भी उनको नकारा नहीं जा सकता। और कभी उनके बच्चों को स्कूल का एडमिशन होता है तो कभी भी उसके माता पिता या वो खुद HIV है करके उसका शिक्षण लेने का जो अधिकार है वो नकारा नहीं जा सकता। और सार्वजनिक जो भी सुविधा और ये है वो उधर जा सकते हैं। और सरकारी निजी सरकारी कॉरपोरेट जगत में भी वो काम कर सकते हैं। कोई भी HIV है ये स्टेटस, इसकी वजह से वो नकारा नहीं जा सकता और उसको हर एक गतिविधि का अधिकार दिया गया है, जैसे सामान्य लोगों का होता है वैसे। और कभी भी कार्य क्षेत्र में वो HIV है करके उसको अलग नहीं किया जा सकता। मीन्स अलगाव का जो है ना कि हम मराठी में उसको क्या बोलते हैं, वाळीत टाकणे, तो वैसा भी नहीं कर सकते हम लोग। और रोजगार प्रतिक्रिया, अगर कोई एम्प्लॉई नौकरी करने के लिए जाता है, उसका मेडिकल होता है, तो उसमें विदाउट उसके कंसेंट के बिना HIV testing नहीं हो सकती। अभी HIV इसका गोपनीयता, अगर वो जिधर भी काम करता है तो मेन जो है वो गोपनीयता मीन कॉन्फिडेंशियलिटी, उधर जितने भी लोग हैं वो उनका कॉन्फिडेंशियलिटी मेंशन करना चाहिए। कोई भी किसी को वो पॉजिटिव है करके उसका जो स्टेटस है वो डिस्क्लोज नहीं कर सकता। और वो उसका जो HIV का प्रकटीकरण है, मीन्स वो HIV के साइन सिम्टम्स भी अगर उसको होंगे तो भी वो कोई किसी को वो बारे में बोल नहीं सकता। और उनका जो भी अस्पताल में अगर पेशेंट जाता है और उसका जो डाटा है, मीन्स उसका जो साइन सिम्टम्स और अलग अलग डाटा है, कब हुआ HIV कैसा है, वो कोई भी डॉक्टर हो या उसके सब ऑर्डिनेट हो, वो कोई भी किसी अलग या तीसरे पर्सन को बोल नहीं सकते, वो उसको पेनाल्टी है। अभी ये शिकायत निवारण तंत्र जो ये प्रोविजन में भारत सरकार ने एक Ombutsman नाम का जो अधिकारी है वो राज्य सरकार और केंद्र सरकार को बोला है कि एक Ombutsman नाम का व्यक्ति उधर रखना चाहिए, वो प्रशिक्षित होना चाहिए और उसके क्या कार्य होते हैं। तो कोई भी ऐसा व्यक्ति आया और उसने शिकायत की कि ऐसा ऐसा मुझे हुआ है, तो उसका शिकायत उसने लेना चाहिए और शिकायत दर्ज करने की उसको सहायता करनी चाहिए। और उनको निर्णय कब तक लेंगे उसका भी समय उन्होंने बोलना चाहिए, क्योंकि वो लोग जब Ombutsman का वो जो बॉडी है उनको सामने वाले को पनिशमेंट करने का भी हक होता है और वो शिकायतकर्ता को सूचित करना चाहिए। और रिपोर्टिंग तंत्र क्या होते हैं, तो हर 6 महीने में वो राज्य सरकार या केंद्र सरकार को अपना जो रिपोर्ट है वो पेश करते हैं और उसमें भी वो गोपनीयता रखते हैं और उसका डाटा भी बराबर मेंटेन करते हैं। अब अभी उसमें मुख्य कार्यनीति होती है, ये होती है। और ये बिल में एक अच्छा किया है कि गवर्नमेंट को एक ऐसी बॉडी तैयार करने के लिए बोला है कि वो जो अपने जो मरीज है उनको सेहत का ख्याल रखने के लिए किया गया है। तो वो जो बॉडी भारत में है वो नैको है, नेशनल कंट्रोल बोर्ड है। वो अपने लोगों को एक गाइडलाइंस, एक इंडिकेटर्स देती है और उसके तहत वो ऑल ART centres काम करते हैं और दवाई भी वो फ्री में देते हैं। और उसका एक फ़ायदा क्या हो गया है कि अपने अभी देश में पहले से ज़्यादा HIV patient कम हो गए हैं और ट्रांसमिशन भी कम हो गया है और अभी होने वाले बच्चे, पैदा होने वाले बच्चे भी निगेटिव होने लगे हैं। और मैंने लास्ट इसमें वीडियो में देखा है कि U = U हो गया है। अभी ये मैंने लास्ट के वीडियो में ये भी बोला था कि अगर कोई HIV व्यक्ति शादी करना चाहता है तो उसको अपना स्टेटस सामने वाले को बोलना ज़रूरी है। अगर वो नहीं बोला और आगे जाके अगर सामने वाले पार्टनर को लगा कि इसने मुझे फंसाया तो वो केस डाल सकता है ये पेशेंट के ऊपर। इसलिए मैंने बार बार वो इसमें बोला है कि कभी भी किसी को फंसा के ये शादी मत कीजिए, बोल दीजिए अपना स्टेटस। अगर किसी को आपका अच्छा लगा तो वो करेंगे, नहीं तो आप लीगल कानूनी जो शिकंजे है उसमें फंस जाएंगे। तो ये सब हो गया उनका। और मैंने बोला कि ये जो बिल आ गया है तो उससे एक जनरल पब्लिक में एक जरब बैठी है और अभी भी भेदभाव होता है। अगर किसी HIV status के लड़का या लड़की की शादी के बाजार में भी होता है, क्योंकि ऐसे घरानों में शादी नहीं करना चाहते, लेकिन इसको जाने के लिए बहुत साल लगेंगे। लेकिन एक ये बिल आने के बाद थोड़ा एक कंट्रोल आ गया है और कोई उनका भेदभाव नहीं करता है। लेकिन अभी भी कहीं कहीं कार्य क्षेत्रों में ऐसे लोगों को निकाला जाता है, लेकिन वो HIV का कारण नहीं देते, उनके वर्क अच्छा नहीं होता है ये करके उनको निकाला जा सकता है। और अभी इसके पॉजिटिव बिल में पॉजिटिव थिंग्स क्या है, तो ये लोग बिल के खिलाफ अगर जाएंगे कोई तो उसमें लीगल एक्शन भी हो सकता है, ये अच्छा है। और उनका जिसका ये NGO और अगर दूसरे कोई लोग ये सेक्टर में काम करना चाहते हैं तो गवर्नमेंट ने उनको भी उसमें शामिल कर दिया है और ये काम करने का बढ़ावा उन्होंने दे दिया है। और HIV patient को एक सम्मान दिया है कि वो सब गतिविधियों जो है वो कर सकते हैं। लेकिन दूसरा जो खामियां है उसमें क्या है, ये बिल में कॉन्स्टिट्यूशनल बिल नहीं है, मीन्स राज्य सरकार बोलते हैं राज्य सरकार ये नहीं बोलते कि हम ये देने के लिए, ये ट्रीटमेंट देने के लिए बांधिल है, ऐसा नहीं बोलते, क्योंकि जब भी कभी ट्रीटमेंट ये ख़त्म हो गई तो कोई भी HIV patient उनको कोर्ट में घसीट नहीं सकता, क्योंकि उन्होंने वो बिल में ऐसा लिया as per as possible, means जब तक वो पॉसिबल होगा हम वो करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं किया कि हम बांधिल है, हमको देना ही है। तो ये इसकी एक खामियां हैं। तो राज्य सरकार और केंद्र सरकार में कभी कभी पॉलिटिकल इसमें ये बोलना नहीं चाहिए, तो भी कभी कभी उनमें कोऑर्डिनेशन कभी दिखाई नहीं देता है। और तीसरा इसमें एक खामियां है कि HIV patient अगर उनको बच्चे नहीं हुए तो वो बच्चे अडॉप्ट नहीं कर सकते, ये एक बहुत खामियां है। और फार्मा कंपनी को सपोर्ट, माने कोई भी अगर ये HIV का अगर हमें वैक्सीन तैयार करना है तो ये फार्मा कंपनी को भी सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि उनको इकोनॉमिकल अगर फाइनेंशियल उनको बजट नहीं दिया तो वो रिसर्च सेंटर में रिसर्च में नहीं उतरेंगे, और जब तक फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं होता है तो रिसर्च कभी फेल होता है, कभी चालू रहता है, तो ये नहीं होगा। क्योंकि मैंने अभी पहले जो इसमें बोला है कि आपको जो वैक्सीन्स बनाते हैं वो US है, अलग अलग देश है, क्योंकि उनके फाइनेंशियल सपोर्ट अच्छे हैं इसलिए वो उनके वैक्सीन्स का ट्रायल्स चल रहा है, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा कोई वैक्सीन का ट्रायल नहीं चल रहा है, तो ये शायद आगे होना चाहिए। और बहुत सारे पेशेंट ने मुझे पूछा था कि मैडम हम लोगों को मेडिक्लेम नहीं मिलता है, तो भाई मेडिक्लेम में मिलने का तो हक है, लेकिन अगर वो नहीं देते हैं तो आप ये Ombutsman जो मैं बोली ना उन पर तकरार कर सकते हैं। तो Viewers, मुझे लगता है ये आपको अच्छा लगा होगा सेशन, या इसमें मैंने आपको आपके क्या कानूनी अधिकार है इसके बारे में बताया है। और अगर ये आपको अच्छा लगा तो ये मेरा सेशन आप लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।